Hello everyone, this is Ram Bishnoi and you are watching geography Guru. आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम बात करेंगे बोर्ड क्लासेस की, बात करेंगे हम क्लास टेंथ की, बात करेंगे हम क्लास ट्वेल्थ की और डिस्कस करने वाले हैं आपकी बोर्ड क्लास को। देखिए भाई, इंडियन सोसाइटी की अगर बात की जाए तो बोर्ड क्लास को लेकर के काफ़ी ज़्यादा बज़ क्रिएट किया जाता है। कभी-कभी तो ऐसी फीलिंग आती है कि भाई बोर्ड एग्जाम ना हुए बल्कि यूपीएससी का एग्जाम हो गया। और इसकी शुरुआत कहाँ से होती है? इस बज़ की शुरुआत स्कूल से होती है। स्कूल में बोर्ड क्लासेस के ऊपर एक्स्ट्रा फोकस किया जाता है। Board classes means no games period, board classes means no other activities, board classes means no annual day performance और जीरो पीरियड एक्स्ट्रा लगता है। ऐसा ही कुछ घर पे सिनेरियो रहता है, क्योंकि जब भी पीटीएम में पेरेंट्स को बुलाया जाता है तो उनको भी बताया जाता है कि बच्चे के ऊपर एक्स्ट्रा फोकस कीजिए, बोर्ड की क्लास है इसकी। और घर वाले भी फिर आपके मोबाइल को लेकर के, आपके टीवी को लेकर के टोका टिप्पणी करना शुरू कर देते हैं। और इसी चक्कर में काफ़ी सारी मैरिजेज हैं, मैरिज फंक्शन जो होते हैं वो स्वाहा करने पड़ते हैं। सेम सिनेरियो इसी टाइप का सीन है आपकी कोचिंग क्लासेस में भी रहता है। बोर्ड क्लासेस को लेकर के एक्स्ट्रा फोकस रहता है और आपकी संडे को भी एक्स्ट्रा क्लासेस लग जाती है। हम भी काफ़ी सारी एक्स्ट्रा प्रिपरेशन करते हैं बोर्ड क्लास को लेकर के, भाई बोर्ड क्लास है, ओके, तो हमारा सिलेबस है वो टाइमली हम कवर करते हैं, प्री बोर्ड एग्जाम्स हम सीरियसली देते हैं, सिंपल क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं, टीचर्स पेरेंट्स की ओर से काफ़ी सारे टिप्स मिलते हैं, उनको लेकर के हम बोर्ड एग्जाम देने जाते हैं। लेकिन बोर्ड एग्जाम में एक और चीज़ होती है जिसको लेकर के हमारी प्रिपरेशन नहीं होती, वो होती है फर्स्ट डे जब हम जाएंगे तो बोर्ड एग्जाम में हमें हमारी आंसर शीट का फर्स्ट पेज मिलेगा, जिसको हम OMR sheet कह सकते हैं या जिसको हम कह सकते हैं फ्रंट पेज या फिर आपका टाइटल पेज। ओके, उसके ऊपर हमें काफ़ी सारी डिटेल्स को फिल करना होता है और उन डिटेल्स को लेकर के first two three days students काफ़ी सारी मिस्टेक्स कर देते हैं। खास तौर पे पर्टिकुलरली अगर हम बात करें क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स, क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से पहले प्रैक्टिस नहीं की होती तो वहाँ जाते हैं तो हड़बड़ी में कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाती है और कई बार ये गड़बड़ भारी पड़ जाती है। ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के साथ ऐसा नहीं कि वो टेंथ में दे चुके हैं तो ट्वेल्थ में मिस्टेक्स नहीं करेंगे, क्योंकि उन्हें भी ऐसा कुछ होता है कि इन बिटवीन इस प्रकार की शीट वगैरह को वो फिल नहीं करते हैं, कहीं पर भी उनको नहीं मिलती है, तो वहाँ जा कर के गड़बड़ हो जाती है। तो यहाँ पे हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपकी OMR sheet की, बात करने वाले हैं आपके फ्रंट पेज की, यानी कि बोर्ड एग्जाम का फ्रंट पेज है उसमें हमें एंट्रीज को कैसे फिल करना है, ओके, किस टाइप से हमें टाइटल पेज को भरना है, कहाँ पर क्या पूछा जाएगा, वो सब कुछ हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। Let's begin, चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। तो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं आपके बोर्ड एग्जाम की OMR sheet को, यानी कि टाइटल पेज को, फ्रंट पेज को। आपका जो टाइटल पेज या फ्रंट पेज है वो कुछ ऐसा दिखाई देगा जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं। तो इसमें हम एक एक करके सारी चीज़ों को देखते हैं। सबसे पहले देखिए कि यहाँ पर यह आपका टाइटल पेज रहेगा और इसके बैक साइड में आपको काफ़ी सारे इंस्ट्रक्शंस दिए होंगे, ओके, वो आप बाद में रीड आउट कर सकते हो। तो यहाँ पे हमें क्या कुछ फिल करना है, क्या कुछ एंट्रीज करनी है, तो सबसे पहले यहाँ पे दिया होगा सब्जेक्ट, ओके, आपका सब्जेक्ट जो आपके एडमिट कार्ड के अकॉर्डिंग जिस एग्जाम को देने जा रहे हो, ओके, वो सब्जेक्ट आपको फिल करना है। कोशिश कीजिएगा कि जो सब्जेक्ट आप मेंशन करें हो, जैसे आपका एग्जाम है इंग्लिश का, आपका एग्जाम है फिजिक्स का, तो ट्राई कीजिए कि उसको आप कैपिटल लेटर में ही लिखो। Okay, English E N G L I S आप कैपिटल लेटर में लिखिए। ओके, उसके बाद सेकंड है आपका, यहाँ पे दिया होगा आपका सब्जेक्ट कोड। सब्जेक्ट कोड आपके क्वेश्चन पेपर के ऊपर भी होगा, सब्जेक्ट कोड आपके एडमिट कार्ड के ऊपर भी होगा। ओके, जैसे आपका मान लीजिए सब्जेक्ट है ज्योग्राफी, तो उसका आपका सब्जेक्ट कोड 029 है। आपका अगर एग्जाम है सोशल साइंस का तो 087 आपका सब्जेक्ट कोड है। तो आपको ये यहाँ पे हिंदी में भी दिया है और इंग्लिश में भी दिया है। नीड not to worry, आपका जो मीडियम है उसके अकॉर्डिंग आप ये एंट्रीज यहाँ पे फिल करोगे और बेटर ये रहेगा कि सारी एंट्रीज आपकी इंग्लिश में रहे। ओके, तो यहाँ पे आपका सब्जेक्ट आएगा। उसके बाद सेकंड जो कॉलम दिया गया है, जो एंट्री दी गई है, वहाँ पे हमें सब्जेक्ट कोड मेंशन करना है। उसके बाद थर्ड रहेगा day and date of the examination. ये सब कुछ आपको अच्छे से पता होगी क्योंकि जिस दिन आप एग्जाम देने जा रहे हो, अदरवाइज ये डिटेल्स भी आपके एडमिट कार्ड के ऊपर दी होगी, डे एंड डेट, क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट रहेगा आपका medium of answering the paper. आपका जो मीडियम है, अगर हिंदी मीडियम है हिंदी मीडियम मेंशन कीजिए, इंग्लिश है इंग्लिश मेंशन कीजिए। और अगर आपका सब्जेक्ट मान लीजिए कि आप पंजाबी का एग्जाम दे रहे हो, आप उर्दू का एग्जाम दे रहे हो, तो आपका मीडियम उर्दू या पंजाबी रहेगा, क्लियर। तो आपके क्वेश्चन पेपर के अकॉर्डिंग आपको मीडियम, जो क्वेश्चन पेपर या जो आपका एग्जाम है उसके अकॉर्डिंग आपको मीडियम में यहाँ पर मेंशन करना है। यानी कि सबसे पहले आपका सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद आपको सब्जेक्ट कोड मेंशन करना है, उसके बाद day and date of the examination रहेगा और उसके बाद आपका मीडियम ऑफ एग्जाम रहेगा। क्लियर, फोर एंट्रीज क्लियर होगी। उसके बाद यहाँ पर रहेगा जो नेक्स्ट हमें कॉलम दिया गया, यहाँ पे रहेगा कोड नंबर। कोड नंबर किस चीज़ का ये, write the code number as written on the top of the question paper. आपको फोर कोड के क्वेश्चन पेपर मिलेंगे A B C D. Okay, आपको देखना है कि आपको किस कोड का क्वेश्चन पेपर मिला है और जो कोड का क्वेश्चन पेपर uh, मिला है आपको उसी कोड को यहाँ पे मेंशन कर दोगे। मान लीजिए ए है तो यहाँ पे आपने ए मेंशन कर दिया, यानी कि वन टू थ्री फोर आपका अगर वो कोड है, यानी कि वन है, टू है, थ्री है, फोर है, ए बी सी डी के बजाय अगर वन टू थ्री फोर है तो यहाँ पे आप वन लिखोगे, अगर ए बी सी डी में है तो ए बी सी डी लिखोगे और उसी के अकॉर्डिंग ये जो बबल है इसको डार्क कर दोगे। यहाँ पे दिया गया ना ये बबल सेट नंबर, तो यहाँ पे उसको आपको डार्क कर देना है। तो यहाँ पे जो कोड दिया गया कोड को मेंशन करोगे, कोड ऊपर लिखा होगा, ओके, वन जीरो थ्री भी हो सकता है, वन जीरो टू हो सकता है, लाइक that इस टाइप से होगा। और उसके बाद आपका सेट नंबर होगा वन टू थ्री फोर, क्लियर। यानी कि दो चीज़ें होगी, क्वेश्चन पेपर का एक कोड होगा, जरूरी नहीं कि वो ए बी सी डी में हो, one zero four one seven like that ऐसा कुछ हो सकता है। और उसके बाद उसके ऊपर सेट नंबर होंगे वन टू थ्री फोर, तो वो आपको करेक्टली यहाँ पर मेंशन करना है। उसके बाद है number of supplementary answer sheets used. अगर आप एक्स्ट्रा शीट लेते हो तो यहाँ पे आप मेंशन करोगे। वन या प्लस वन कर दिया आपने, प्लस वन कर दिया, प्लस टू कर दिया। हालांकि मैक्सिमम चांसेस ऐसे रहेंगे कि आप सप्लीमेंट्री शीट यूज़ नहीं करोगे। ओके, तो ये आपका ब्लैंक रहेगा। क्लियर, ये एंड में आपको फिल करना है। अगर आपने सप्लीमेंट्री शीट लिया तो यहाँ पे आपको ऐड करना है, नहीं लिया तो that's okay, इसको ब्लैंक छोड़ दोगे। उसके बाद है person with disabilities. Person with disabilities अगर हैं तो आपको यस करना है, अदरवाइज ये नो रहेगा, यानी कि 99.9% जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए नो रहने वाला है। क्लियर, आपको नो मेंशन करना है कैपिटल कैपिटल लेटर में। उसके बाद यह है कि if physically challenged tick the category, अगर फिजिकली चैलेंज्ड हैं उनके लिए ही सिर्फ उनको B D H S C A जो भी उनकी कैटेगरी है, नीचे हमें यहाँ पर डिटेल में बताया गया है कि बी फॉर ब्लाइंड कैंडिडेट है, ऐसे डीफ एंड डम के लिए दिया गया है, ओके हैंडीकैप्ड के लिए दिया गया है, लाइक that. तो उनमें से जो भी ऑप्शन है तो वो फिल करेंगे, ओनली वही जो फिजिकली डिसेबल्ड है, यानी कि मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये कॉलम नहीं है। यहाँ पे आप नो कर दोगे, उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद है वेदर राइटर प्रोवाइडेड, तो यहाँ पर मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स है, मोस्टली जो स्टूडेंट्स है उनका नो ही रहेगा। क्यों? क्योंकि आपको राइटर नहीं, आप खुद एग्जाम देने जा रहे हो। हाँ, राइटर प्रोवाइडेड किस केस में होता है, किसी को किसी भी टाइप का मान लीजिए इश्यूज़ हैं या फिर किसी का कोई एक्सीडेंट हो गया लाइक that, तो उनको राइटर प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो अगर ऐसा सीन है तो आप यस करोगे, अदरवाइज आपको यहाँ पर नो करना है। ओके, उसके बाद अगर हम नीचे की तरफ जाएं तो देखिए यानी कि यहाँ पे हमें मेंशन कर दिया कि वेदर राइटर प्रोवाइडेड, तो यस या नो की जगह हम यहाँ पर नो करेंगे। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट जो दिया गया, यदि दृष्टिहीन है तो उपयोग में लाए गए सॉफ्टवेयर का नाम, कि if visually challenged blind है तो वहाँ पर सॉफ्टवेयर का नेम यहाँ पर मेंशन करना है। तो ऐसा भी मोस्टली स्टूडेंट्स के साथ नहीं है। यानी कि यहाँ पे हम एंट्रीज़ को देखें ना ऊपर से, एक बार फिर से मैं आपको शो कर देता हूँ कि यहाँ पे हमारी फोर एंट्रीज है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। सब्जेक्ट का नेम मेंशन करना है, उसके बाद सब्जेक्ट कोड मेंशन करोगे, after that day and date mention करोगे, after that medium of exam ये मेंशन करोगे, आफ्टर that जो फिफ्थ एंट्री है आपका कोड नंबर रहेगा और यहाँ पर आपका सेट नंबर रहेगा, तीन को आपको मेंशन करना है। और ये जो डिटेल्स है, ये डिटेल्स आपके मोस्टली जो स्टूडेंट्स है उनके काम की नहीं रहेगी, क्योंकि हम सप्लीमेंट्री शीट नहीं लेने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी सारी शीट होती है, बहुत रेयर चांस होते हैं कि हमें सप्लीमेंट्री शीट की रिक्वायरमेंट हो। ओके, यहाँ पर अगर आप डिसेबल्ड नहीं हो तो नो हो जाएगा, और अगर ये नो हो गया तो ये सारी सारी चीज़ें आपकी ब्लैंक रहेगी। क्लियर। उसके बाद हम नीचे की तरफ जाएँ तो हमें यहाँ पर भी जो डिटेल दी गई है, ये जो स्पेस दिया गया है ये स्पेस आपके लिए नहीं है। ओके, ये ऑफिशियल पर्पज़ के लिए, ये आपको खाली छोड़ना है। उसके बाद हम सेकंड रो में आएंगे जहाँ पर हमारी एंट्रीज होगी काफ़ी सारी।
तो यहाँ देखिए ये जो स्पेस है ऊपर की तरफ दिया गया, इसको आपको ब्लैंक छोड़ना है, कुछ भी नहीं रहेगा। यहाँ पे आपको अपना नेम मेंशन करना है। नेम मेंशन करना है, जैसे मान लीजिए कि आपका नाम है रवि, तो आर आप लिखोगे, कैपिटल लेटर में लिखोगे। यहाँ फर्स्ट जो आपका बॉक्स दिया गया है यहाँ पे आप आर लिखोगे, सेकंड में ए मेंशन करोगे, थर्ड में आपका वी आ गया, फोर्थ में आपका आई आ गया। ओके, रवि हो गया। अगर आपका नाम रवि कुमार है तो यहाँ पे एक बॉक्स है वो ब्लैंक छोड़ोगे, उसके बाद कुमार लिखोगे। अगर रवि कुमार के बीच में स्पेस दिया गया है, यानी कि हमें यहाँ पर स्पेस देना है। उसके बाद आपने यहाँ पे मेंशन कर दिया रवि कुमार। फिर आप क्या करोगे कि जैसे आर के नीचे फिर आर को देखोगे, यहाँ पे आर दिया गया, आर दिया गया तो इस बबल को आपको डार्क करना है, पूरी तरीके से डार्क करना है। क्लियर। उसके बाद जहाँ पर ए दिया गया तो ए के नीचे ए को डार्क करना है। उसके बाद आपका वी दिया गया है, वी आ रहा ना रवि में, तो वी के नीचे वी को डार्क कीजिए, आई के नीचे फिर आप आई को डार्क कीजिए, लाइक that. यानी कि जो ऊपर नाम लिखा उसी की लाइन में आपको एक बबल को डार्क करना है जो ऊपर मेंशन किया है, और जहां पर स्पेस रहे उसको आपको स्पेस को बिल्कुल ब्लैंक छोड़ देना है। ओके, उस लाइन में, यानी कि ये लाइन स्पेस दे रखा ना, आगे कुमार है तो फिर हम अगेन फाइंड आउट करेंगे के कहाँ पे है, के को डार्क कर दिया, नेक्स्ट लाइन में हमने यू को डार्क कर दिया, लाइक that. तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि हमें ऊपर लिखना है पहले, स्पेस अगर आपके नेम में तो आपको स्पेस देना है और उसके बाद इन बबल्स को उसके अकॉर्डिंगली डार्क करना है। क्लियर। उसके बाद यहाँ पे आपके रोल नंबर रहेंगे। रोल नंबर देखिए आपके पास सेवन डिजिट के रोल नंबर होंगे और सेवन ही हमें बॉक्सेस मिले हैं। क्लियर। तो सेवन डिजिट के आपके रोल नंबर है। अगर आपके रोल नंबर एडमिट कार्ड में सिक्स डिजिट के होते हैं, बाई चांस किसी बाई चांस किसी स्टूडेंट के ऐसा है, तो आप पहले जीरो उसको ऐड करोगे। वैसे जीरो ऑलरेडी उसमें एडेड में मिल जाएगी आपको। क्लियर। तो यहाँ पे हम रोल नंबर को लिखेंगे, इसको डबल श्योर कर लेना, यानी रोल नंबर बड़े आराम से शांत होकर के लिखना है, डबल श्योर हो जाना कि आप अपने रोल नंबर को ठीक से यहाँ पर मेंशन करें हो। और फिर सेम प्रोसीजर को हमें फॉलो करना है, जो डिजिट हमने ऊपर मेंशन किया उसी लाइन में हमें उस बबल को डार्क करना है। क्लियर। और ये जो बबल को डार्क करोगे, ये जो यहाँ पे एंट्रीज करोगे, ये आपकी ब्लैक या ब्लू बॉल पेन से ही होगी। जेल पेन है that is not allowed in the examination, ना ही आप पेंसिल को यूज़ करोगे। क्लियर। तो ये हमारी एंट्री हो जाएगी, यहाँ पे नेम होगा और यहाँ पर आपका रोल नंबर होगा। उसके बाद यहाँ पर रहेगा आपका सब्जेक्ट कोड। क्लियर। यहाँ पे क्वेश्चन पेपर का कोड था, यहाँ सब्जेक्ट कोड हमने पहले ही भरा है, वही सब्जेक्ट कोड यहाँ पर आ जाएगा। सब्जेक्ट कोड जैसे मैंने बताया कि ज्योग्राफी का जीरो टू नाइन है या फिर आपका सोशल साइंस का जीरो एट सेवन है, तो आप यहाँ पर जीरो टू नाइन या जीरो एट सेवन आपने यहाँ पे मेंशन किया, यानी कि आप एक जो आपका बॉक्स है उसमें एक ही डिजिट को मेंशन करोगे और फिर सेम वे में बबल को आपको डार्क करना है। क्लियर। ये जो सब्जेक्ट कोड है ये आपके एडमिट कार्ड के ऊपर भी होगा, ये आपके क्वेश्चन पेपर के ऊपर भी होगा और यहाँ पर भी आप सब्जेक्ट कोड को मेंशन करोगे। उसके बाद नेक्स्ट रहेगा आपका सेंटर नंबर।
सेंटर नंबर है आपका जो एग्जाम सेंटर बनेगा उसका सेंटर नंबर आपके एडमिट कार्ड के ऊपर होगा। ओके, बाय चांस अगर आपको नहीं पता है, नहीं कहीं पे दिख रहा है, तो जो भी वहाँ पर ड्यूटी दे रहे हैं उन टीचर से आप पूछ सकते हो। और आपके सामने जो बोर्ड है जहाँ पर आपके सिटिंग प्लान मेंशन किया हुआ है उसके ऊपर भी ये मेंशन किया हुआ होगा। क्लियर? तो यहाँ पे आपका सेंटर नंबर आएगा। सेंटर नंबर जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर है, यानी कि जिस स्कूल में आप एग्जाम दे रहे हो। ओके, तो ये आपकी एंट्रीज रहेगी। उसके बाद हम नीचे की तरफ चलें तो क्या कुछ रहेगा, अगेन यहाँ पर सब्जेक्ट है। क्लियर? यहाँ पर देखिए अगेन सब्जेक्ट दिया गया है। ये ऊपर जो हमने मेंशन किया आपका सब्जेक्ट कौन सा है, जिस सब्जेक्ट का एग्जाम दे रहे हो, यहाँ पे आप कैपिटल लेटर में लिखोगे। उसके बाद school number as per the admit card, इसमें स्कूल नंबर भी दिया गया, एडमिट कार्ड के ऊपर मेंशन किया गया है। सेंटर नंबर अलग है, स्कूल नंबर अलग से दिया है एडमिट कार्ड के ऊपर, तो उसको आप मेंशन करोगे। ओके, इन दोनों के लिए हमें कहीं पर किसी प्रकार के बबल को यूज़ नहीं करना, उनको डार्क नहीं करना है। ओके, उसके बाद आपके यहाँ पर रहेंगे रोल नंबर, इन वर्ड्स में रहेंगे, लाख और थाउजेंड में है। ओके, यानी कि लाख थाउजेंड में है, तो उसी तरीके से आपको इनको मेंशन करना है, कितने लाख है, कितने थाउजेंड है, कितने हंड्रेड है और कितने टू डिजिट में है, तो वो आप यहाँ पर वर्ड्स में लिखोगे। अगर आपको इंग्लिश में नहीं लिखना है तो आप इनको हिंदी में लिख सकते हो, चाहे बाकी एंट्रीज आपने इंग्लिश में मेंशन की हो। ओके, it doesn't matter. तो आपको यहाँ पर अपने रोल नंबर से वो वर्ड्स में लिखने हैं, शब्दों में लिखने हैं। उसके बाद यहाँ पर आएगा आपके पिता का नाम, फादर्स और गार्जियंस नेम रहेगा यहाँ पर, वो कैपिटल लेटर में ही लिखना आप। जो एडमिट कार्ड में आपको दिया गया है फादर्स नेम जो दिया गया है, अगर स्पेस छोड़ा गया तो स्पेस छोड़िएगा, जो नाम एडमिट कार्ड में है वही नाम यहाँ पर मेंशन करना है, यानी उसी नेम की एंट्री यहाँ पर होनी चाहिए। उसके बाद आपके यहाँ पर साइन होने हैं। ओके, ये सारी एंट्रीज़ को करने में आपको फोर टू फाइव मिनट्स के आसपास टाइम लगेगा, सिक्स सेवन मिनट्स भी लगते हैं, तो लगाइएगा। फर्स्ट एग्जाम में हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है कि हम मिस्टेक्स वगैरह ना करें। उसके बाद यहाँ पर जो आगे है, यहाँ पर आपके स्टैंप लगेगी, जो सेंटर सुप्रिंटेंडेंट है उनकी स्टैंप होगी, वो अपने आप लग जाएगी। और यहाँ पर आपके सिग्नेचर हो जाएंगे जो असिस्टेंट सुप्रिंटेंडेंट है उनके। ओके, यानी कि ये उन्हीं का काम है जहाँ पर आप एग्जाम दोगे, उससे ऊपर की एंट्रीज आपको करनी है। तो ये सब कुछ रहेगा आपके बोर्ड एग्जाम में, आपके टाइटल पेज या फ्रंट पेज को लेकर के ये डिटेल रहेगी। तो आपको इन सब चीज़ों को ध्यान रखना है, ध्यान से ये सारी एंट्रीज़ करनी है, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और कई बार ऐसा होता है कि हम एग्ज़ाम देने जा रहे हैं और वहाँ पे एंट्रीज़ वगैरह कुछ करनी थी, हमने कुछ और गड़बड़ कर दी, उसके बाद पूरा एग्ज़ाम ख़राब चला जाता है, क्योंकि हमारे माइंड में वही सारी चीज़ें चलती रहती कि पता नहीं क्या होगा, पता नहीं मार्किंग होगी या नहीं होगी। नेक्स्ट थिंग is that कि अगर एंट्रीज़ में कुछ गड़बड़ हो जाए तो जो ऑन ड्यूटी टीचर हैं उनको आपको इन्फॉर्म ज़रूर करना है, क्योंकि वो कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकालेंगे। क्लियर? ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो होपफुली ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा भी अगर आपके मन में किसी भी टाइप का डाउट है, कुछ भी चल रहा है एग्जाम को लेकर के, एग्जाम की प्रिपरेशन को लेकर के, किसी भी टाइप के कंटेंट को लेकर के, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। कोशिश करूंगा कि मैं आपको रिप्लाई दूं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.